एक्स्ट्रा ओडिनरी अटर्नीपूर नेक्फ्लिक्स पे आ चुकी है 17 ओक्टूबर को हिंदी में डब होके इसके कुल 16 एपिसोड है और टाइम डूरेशन के अगर बात करें तो पर एपिसोड इसका एक घंटे से लेके एक घंटे 20 मिनिट के आसपास का पर एपिसोड का टा 9.5 की कॉंटेंटेटिंग इसको मिली है 10 मेंसे अब इस पर बात कर लेते हैं कि आपको यह सीरीज क्यों देखनी चाहिए तो पहले तो इस सीरीज में काफी सारा इमोशन है इसके जो जॉनर्स है उनकी बात करें तो इसमें हुमर है रोमेंस है कॉमेडी है और ड्रामा अफक उनका नाम है पार क्यून बिन और पार क्यून बिन ने इसमें वू यंग वू का करेक्टर प्ले किया है पार क्यून बिन ने वू के करेक्टर पे बहुत अच्छा काम किया है और मैंने पार क्यून बिन को दू यू लाइक ब्राम्स में देखा था ब्राम्स एमेक्स प्लेय लगी तो मैं उसके बार में साजस तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहूंगी फिला हम लोग आते हैं एक्स्ट्रा ओडिनरी अटर्डी वू पे और वू की बात करते हैं वू जिसको आउटिजम एक्सपेक्टरम डिसॉर्डर है वो किस तरह से एक लॉयर है और खुद को एक बिमारी नहीं है इस नॉट डिसॉर्डर और वो जस्ट एक स्पेशल चाइल्ड है अपने फ्लॉस को पीछे छोड़के आगे बढ़ते रहना है कैसे आगे बढ़ते रहना है इस चीज को इस स्टोरी में दिखाया गया है और वो की स्टोरी मुझे विंचेंजो की याद दि कारे होते हैं जादा तर सीन्स जो थे कोड से रिलेटेड थे तो उसका भी एक अलग मजा था वो जिसकी मेमोरी बहुत जादा शाप है उसे चीजे एक बार में याद हो जाती है और वो लो में बहुत अच्छी थी उसने ग्राजुशन भी बहुत अच्छे स्कोर से पास किय था सो इस वीडियो में जितनी पाते थी I think मैंने कवर कर लिये यह बहुत छोटा सा रिव्यू है मैं कोशिस करूंगी कि इस सीरीज के जो सारे एपिसोड्स है उनका एक्स्पैनेशन वीडियो बनाने के बाद इसका एक बड़ा रिव्यू दूँँ तो थैंक्स वर वाचिं बाई